नमस्ते फ्रेंड्स, नए साल की इस पहली वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम इस वीडियो में बनाने वाले हैं बहुत ही खूबसूरत Nameplate. ये Nameplate मैंने दो आर्ट्स कॉम्बिनेशन के साथ बनाई है, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें लेना है इस तरह के दो M D F board. आप साइज अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ लिया है फेविकोल एस एच, जो कि वुड को चिपकाने के काम आता है। आज मैंने यहाँ पर दो आर्ट्स कॉम्बिनेशन को ट्राई किया है। दोनों ही आर्ट्स बहुत ही खूबसूरत हैं और ये जो Nameplate है ये भी बनने के बाद बहुत ही अच्छे लगने वाली है। बस इतना कीजिएगा फ्रेंड, अगर आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की Nameplate आपको कैसी लगी। अब इस तरह से अच्छे से स्टिक करने के बाद हमें इसको एक घंटे के लिए छोड़ देना है और इस तरह से कुछ भी आप इसके ऊपर वेट रख सकते हैं जिससे कि अच्छे से स्टिक हो जाएगी। यहाँ पर ये मैंने लिया है Gesso. Gesso आप घर पर भी बना सकते हैं। होममेड Gesso कैसे बनाते हैं उसकी वीडियो ऑलरेडी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। अब अच्छे से Gesso लगाने के बाद इसको सूखने देंगे और सूखने के बाद आपको लेना है फेविकोल और फेविकोल को नीचे वाले पार्ट पर अच्छे से अप्लाई कर लेना है। यहाँ हम करने वाले हैं mirror Mosaic art, जो कि बहुत ही खूबसूरत आर्ट है और इस पीस के साथ बहुत ही सुंदर लगने वाली है। अगर आप mirror Mosaic art पहली बार कर रहे हैं तो आपको कुछ पॉइंट्स को ध्यान में रखना है। नंबर वन, आप जो मिरर्स ले रहे हैं वो आपको सेम हाइट में लेने हैं। आपको ये नहीं करना है कि आपके कुछ मिरर्स पतले और कुछ मोटे हों, इक्वल ही आपको मिरर लेने हैं, तभी आपकी जो ये आर्ट है वो बहुत ही सुंदर लगेगी। दूसरा, जब भी आप मिरर्स लगा रहे हैं तो फेविकोल बहुत अच्छे से अप्लाई करें, उसके बाद ही अपने जो मिरर्स हैं उनको लगाएँ। और मिरर्स के लिए जो भी आपने डिज़ाइन सोचा है उस डिज़ाइन के अकॉर्डिंग आपको सिर्फ अपने मिरर्स को प्लेस करना है और उसके बाद उनको बहुत अच्छे से सूखने देना है। नंबर तीन पे हमारा ये पॉइंट आता है, जब आपके मिरर्स काफ़ी अच्छे से सूख जाएं, सूखने के बाद जब हम इसके लिए पेस्ट रेडी करेंगे तो उसके लिए भी आपको कुछ बातों को ध्यान में रखना है, जो आगे जब हम पेस्ट बनाएंगे तब मैं आपको बताऊंगी। आप चाहें तो नॉर्मली भी कलर कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से अगर आप कलर करते हैं तो उसका कुछ अलग ही इफेक्ट आता है, वो बहुत ही सुंदर लगते हैं। हमारे कलर्स जो हैं वो इस तरह की आर्ट के ऊपर अगर आप स्पॉन्ज के साथ यूज़ करते हैं तो और भी ज़्यादा खिल कर आते हैं। अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसको ब्राउन कलर बना लिया है और उसके बाद मैंने लिया है रेड कलर।
यहाँ पर मैंने एक ये स्पॉन्ज का टुकड़ा लिया है जो बिल्कुल सूखा है और सूखे टुकड़े से मैंने इसको अच्छे से आपस में सारे कलर्स को सेट कर दिया है। अब इस तरह से जो हमारे कलर्स हैं उनका कुछ लुक आ रहा है जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब यहाँ पर हम बनाने वाले हैं पेस्ट। पेस्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है सेरेमिक पाउडर। आप चाहें तो मार्बल डस्ट पाउडर या ग्राउट पाउडर भी ले सकते हैं। अब इसके अंदर आपको पानी ऐड करना है। आप चाहें तो वाइट कलर भी डाल सकते हैं अगर आपको बिल्कुल वाइट चाहिए। और इसके बाद इस तरह से आपको ये पेस्ट को बना लेना है। अब इस तरह से अच्छे से पेस्ट को बनाने के बाद, अच्छे से मिक्स करने के बाद जो भी हमने नीचे की साइड मिरर्स लगाए हैं उनके ऊपर आपको अच्छे से इस पेस्ट को अप्लाई करना है ताकि आपके मिरर्स में जो भी बीच में स्पेस है उसमें ये जो हमारा पेस्ट है अच्छे से चला जाए और अच्छे से उसके अंदर ये फिक्स हो जाए। अब इस तरह से पूरा अप्लाई करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा आपको लगे वो पेस्ट आपको इस तरह से निकाल देना है। और इसके बाद मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगी जिससे कि जो हमारा ये पूरा पेस्ट है वो बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा। आपको इस तरह से एक गीला स्पंज लेना है और पानी को बिल्कुल अच्छे से निकालने के बाद पूरे इस तरह से पेस्ट को आपको सेट कर लेना है। इससे दो फ़ायदे होंगे, एक तो ये कि जो आपका पेस्ट है वो अच्छे से मिरर्स के अंदर चला जाएगा, दूसरा इससे हमारे जो मिरर्स हैं वो बाद में हमें क्लीन करने में भी आसानी हो जाएगी। और यहाँ पर मैंने लिए हैं कोन। कोन के साथ अगर आप काम करना नहीं चाहते तो आप Fevicryl की जो मोल्डेड वाली क्ले आती है वो भी ले सकते हैं। अब कोन वाला काम करने के बाद जो हमारे नीचे मिरर्स हैं वो भी अच्छे से सूख गए हैं और अब इनको हम अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। इस तरह से आप कोई भी सूखा कपड़ा लें और उससे इस तरह से इनको क्लीन कर लें। बस ये ध्यान रखें कि आपका जो पेस्ट है वो कम्प्लीटली सूखा होना चाहिए। अब सूखने के बाद जो हमारा यहाँ कोन वाला काम बचा है वो कंप्लीट कर लेते हैं। और इस तरह से मैंने बाहर की साइड भी इसमें एक आउटलाइन कर दी है और थोड़ा सा डिज़ाइन और मैंने ऐड किया है। अब इस तरह से जो कोन है, कोन को कैसे चलाते हैं, कैसे बनाते हैं, ये सारी वीडियोस आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम और मिरर्स लगाने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मैंने यहाँ पर वार्निश अप्लाई की है ताकि जो मेरे कलर्स हैं वो अच्छे से फिक्स हो जाएं और मिरर्स के ऊपर वार्निश भी ना लगे। इस तरह से ये जो हम नाम लिख रहे हैं ये आप जो हमारी क्ले आती है उससे भी कर सकते हैं। अगर कोन चलाना आपके लिए आसान है तो कोन के साथ भी बहुत ही अच्छे से आप इस तरह से राइट कर सकते हैं।
अब ऑलमोस्ट जो हमारी ये Nameplate है वो बनके रेडी हो गई है। मैंने मिरर्स को भी अच्छे से क्लीन कर दिया है और क्लीन करने के बाद जो ये नीचे वाला पार्ट है ये भी बहुत सुंदर लग रहा है और मुझे तो ऊपर वाला पार्ट भी बहुत ही पसंद आया है। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई है और आपने यहाँ तक देखी है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मुझे ये भी बताइएगा कि आपको आगे किस तरह की वीडियो चाहिए। चैनल पर अगर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आप सभी को एक बार फिर से नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये साल आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आए। हम लोग ऐसे ही मिलते रहें, आगे बढ़ते रहें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.